आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, इस क्वेश्चन में क्या करना है, हमें जो पॉलीमर दे रखा है sulphur का एक नॉर्मल सा, तो उसकी वैल्यू बतानी है कि कितने एटम्स इसके कंबाइंड हो रखे हैं। देखो क्वेश्चन को पहले थोड़ा स्टडी करते हैं। 3.24 ग्राम जो है sulphur का डिजोल्व किया गया है 400 ग्राम ऑफ benzene में, और इसका boiling point है वो कितना हाई हो गया, 0.081 केल्विन एलिवेट हो गया। के बी गिवन है 2.53 किलो केल्विन किलोग्राम पर मोल, और जो molecular formula इसने दिया है S_n, हमें एन की वैल्यू निकालनी है और एस गिवन है 32। ठीक है गाइज, तो कैलकुलेट करते हैं। तो हमारे पास सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये। डेल्टा टी बी क्या होता है, K B times of molality. Molality क्या होता है, weight of solute upon molecular mass into thousand upon weight of solvent. अब इनकी वैल्यूज हमारे पास है 0.081 is equal to K B कितना है 2.53 इंटू वेट इसका 3.24 into thousand divided by molecular mass हमें कैलकुलेट करना है टोटल, और जो वेट ऑफ सॉल्वेंट है वो 400 ग्राम है। तो यहाँ से अगर हम मोलिकुलर मास कैलकुलेट करते हैं तो ये हमारा आता है टू, ये आता है 253, और हमें गिवन है कि जो S_n की फॉर्म में हमारा sulphur जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है, तो अगर उसका S_n का टोटल मोलिकुलर मास हमारे पास 253 है और हमें एन की वैल्यू चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसका जो सिंगल एस का जो मोलिकुलर मास है 32, उससे ये इक्वेशन बना लेंगे 32 multiplied by n is equal to 253, और एन इज इक्वल टू कितना हो गया 253 डिवाइडेड बाई 32, ये हमारा 7.90 आएगा। तो approximate 8 moles of sulphur are combined. तो जो sulphur है वो S8 के फॉर्मेट में या फॉर्म में रिएक्ट किया गया है या फिर डिसॉल्व किया गया है। Okay guys, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।